नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आराधना। आज इस बुलेटिन में बात होगी सीएम अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे की, कांग्रेस सांसद rahul gandhi को लेकर केंद्रीय मंत्री के विवादित बयान की। देखेंगे केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के बड़े दावे को, चुनाव के बीच हरियाणा bjp में छिड़े घमासान को जानेंगे महाराष्ट्र में अजित पवार ने कैसे बढ़ाई एनडीए की टेंशन, और बुलेटिन के आखिर में बात मोदी सरकार में बढ़ते रेल हादसों की। लेकिन दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का बड़ा बयान, बोले हम कहां पिछड़ रहे इसकी चर्चा जरूरी। वकीलों के गलत बयान पर supreme court नाराज, कहा हमारा भरोसा हिल रहा, रोज 80 केस होते हैं, लिस्ट हर पेज से गुजरना मुश्किल। देश में हर डॉक्टर को मिलेगा unique ID number, NMC portal पर रजिस्ट्रेशन जरूरी, नेशनल मेडिकल कमीशन ने तैयार किया पोर्टल। शिवसेना यूबीटी प्रमुख उद्धव ठाकरे का बड़ा बयान, कहा मैं मुख्यमंत्री बनने का सपना नहीं देख रहा, पहले भी नहीं देखता था और अब भी नहीं देख रहा। ये तो थी सुर्खियां। अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। जेल से बाहर आने के बाद से ही दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के तेवरों ने bjp के होश उड़ा दिए हैं। केजरीवाल लगातार bjp पर तीखे हमले बोल रहे हैं और अब उन्होंने बड़ा ऐलान कर दिया है। तो क्या है केजरीवाल का ये नया दाव जिससे bjp रह गई हैरान? देखिए इस रिपोर्ट में।
जमानत पर जेल से बाहर आने के दो दिन बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने चौंकाने वाली घोषणा की है। सीएम अरविंद केजरीवाल ने सीएम पद से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है, जिसने सभी को हैरान कर दिया है। सीएम केजरीवाल ने कहा कि मैं दो दिन में सीएम पद से इस्तीफा दूंगा। चुनाव तक कोई दूसरा आप नेता सीएम बनेगा। मनीष सिसोदिया भी सीएम नहीं बनेंगे। अगर आपको लगता है कि केजरीवाल ईमानदार है तो मेरे पक्ष में वोट दे देना। आपका एक एक वोट मेरी ईमानदारी का सर्टिफिकेट होगा। मैं घर घर जाऊंगा, जनता के बीच जाऊंगा। मैं तब तक सीएम की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे। मैं चुनाव के बाद ही कुर्सी पर बैठूंगा। इसके साथ ही उन्होंने bjp पर आरोप लगाते हुए कहा कि मैं ईमानदार हूं, इसलिए बेईमान साबित करने पर तुले हैं। केजरीवाल के इस दाव ने देश की राजनीति में उथल-पुथल मचा दी है। केजरीवाल के ऐलान से bjp बड़ी मुसीबत में घिरती दिखाई दे रही है। तो वहीं आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि केजरीवाल जी की ईमानदारी पर supreme court ने भी मोहर लगा दी है। कोर्ट ने केंद्र सरकार और उनकी जांच एजेंसियों के मुंह पर तमाचा मारा है। कोर्ट ने सीबीआई को केंद्र सरकार के पिंजरे में कैद तोता कहकर उसके द्वारा केजरीवाल जी की गिरफ्तारी पर सवाल उठाया है। अब केजरीवाल जी ने यह ऐलान कर दिया है कि वो दो दिन में इस्तीफा देंगे। हमारी मांग है कि चुनाव आयोग नवंबर में महाराष्ट्र के साथ दिल्ली में भी विधानसभा चुनाव कराए, जिससे जनता केजरीवाल जी की ईमानदारी पर अपना ठप्पा लगा सके।
केजरीवाल ने अपने इस्तीफे की घोषणा कर दी है। आखिरकार bjp की मांग पूरी हो गई है, लेकिन तब भी bjp परेशान नजर आ रही है। तो उसकी परेशानी अपने ही मंत्री ने और बढ़ा दी है।
केंद्रीय मंत्री रवनीत बिट्टू ने कांग्रेस सांसद rahul gandhi के लिए विवादित बयान दे दिया है। हालाँकि ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस बार उनके बयान पर सियासत गर्मा गई है। तो राहुल को लेकर ऐसा क्या कह दिया मोदी के मंत्री ने, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। मोदी सरकार में मंत्री और bjp नेता रवनीत सिंह बिट्टू ने rahul gandhi को लेकर बेहद ही आपत्तिजनक बयान दिया है कि rahul gandhi ने सिखों को बांटने की कोशिश की है। सिख किसी पार्टी से जुड़ा नहीं है और ये चिंगारी लगाने की कोशिश है। उनके बयान को देश विरोधियों का साथ मिला हुआ है। इसके आगे बिट्टू ने कहा,
ही वो पहले देते थे, अब उन्होंने सेपरेट ग्रुप है जो सबसे जो माहिर हैं बम बंदूक गोला बारूद बनाने वालों ने, उन्होंने rahul gandhi की जो बात है उसे सराहा है और उनकी बात rahul gandhi ने कही है। आप ये देख लीजिए, जो देश के दुश्मन जो बारूद गोली हर टाइम मारने की कोशिश करते हैं, उड़ाने की कोशिश करते हैं जहाजों को, ट्रेन को, रोड को, जब वो लोग rahul gandhi की सपोर्ट में आ गए, आप अंदाजा ला, लगा लीजिए rahul gandhi खुद देश के नंबर वन टेररिस्ट, अगर किसी को मेरे ख्याल से किस पे इनाम होना चाहिए पकड़ने के लिए, या देश का सबसे बड़ा दुश्मन जो जिसको लाना चाहिए एजेंसीज को, वो आज rahul gandhi है।
इसके साथ ही बिट्टू ने यहां तक कह दिया कि rahul gandhi को पकड़ने के लिए सबसे बड़ा इनाम होना चाहिए। ऐसे में सवाल ये उठता है कि rahul gandhi पर अगर मोदी सरकार इनाम घोषित करना चाहती है तो उन्हें रोका किसने है? rahul gandhi ना तो कहीं छिप रहे हैं और ना ही भाग रहे हैं। bjp नेता अब राहुल के सवालों का जवाब नहीं दे पा रहे हैं और ऐसे में अब उनकी बौखलाहट उनके बयानों से सामने आ रही है। इससे पहले bjp नेता तरविंदर सिंह मारवाह ने तो rahul gandhi को सीधे-सीधे धमकी दे दी थी। उन्होंने कहा था,
rahul gandhi बाज आजा, नहीं ते आने वाले टाइम भी तेरा भी वो हाल होएगा rahul gandhi जो तेरे दादी का हाल होया।
साफ है कि rahul gandhi से bjp डरी हुई है और उसके नेता बौखलाए हुए हैं। बिट्टू के बयान से मोदी सरकार मुश्किल में नजर आ रही है, तो पीएम की कुर्सी पर भी संकट मंडराता नजर आ रहा है। खुद मोदी के मंत्री के दावे ने pm modi की टेंशन बढ़ा दी है। जी हां, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने बड़ा दावा कर दिया है, जिसे लेकर विपक्ष भी मोदी सरकार की घेराबंदी में जुट गया है। नितिन गडकरी को पीएम बनने का प्रस्ताव मिला है। ये दावा खुद मोदी सरकार में मंत्री नितिन गडकरी ने किया है। उन्होंने कहा कि एक घटना मुझे याद आती है। एक नेता थे, मैं उनका नाम नहीं बताऊंगा। उन्होंने मुझसे कहा कि अगर आप प्रधानमंत्री बनते हैं तो हम आपका समर्थन करेंगे। गडकरी ने नेता का प्रस्ताव तो बता दिया, लेकिन नाम नहीं बताया। ऐसे में उनके इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। सवाल उठ रहे हैं कि क्या गडकरी के मन में पीएम बनने की इच्छा दिखाई दे रही है।
शिवसेना यूबीटी सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने तो यहां तक कह दिया कि नितिन गडकरी जी दिल्ली की कुर्सी पर बैठने की अपनी हार्दिक इच्छा व्यक्त कर रहे हैं। विपक्षी दलों के बहाने वो मोदी जी को संदेश दे रहे हैं। तो वहीं पार्टी सांसद संजय राउत ने कहा कि नितिन गडकरी bjp के सबसे सर्वमान्य नेता हैं और मुझे नहीं लगता कि किसी ने उनसे प्रधानमंत्री पद के लिए पैरवी करने को कहा होगा। जिस तरह से इस देश में तानाशाही चल रही है और जिस तरह से 10 साल पहले आपातकाल की शुरुआत हुई थी, उन्हें अगर ये सलाह किसी ने दी है, विपक्ष के किसी नेता ने दी है, तो मुझे इसमें कुछ भी गलत नहीं लगता। गडकरी के इस बयान को लेकर चर्चाएं तो ये भी चल रही हैं कि वो bjp से नाराज है और ऐसे में कोई बड़ा कदम भी उठा सकते हैं जो bjp की मुश्किलें बढ़ा सकता है। क्या गडकरी ने संकेतों में पीएम की कुर्सी पर ही दावा कर दिया है? pm modi की कुर्सी संकट में है तो हरियाणा में भी bjp की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। नेताओं का पार्टी से भरोसा उठ सा गया है। एक के बाद एक नेता पाला बदल रहे हैं तो सीएम पद को लेकर भी पार्टी के दिग्गज नेताओं में ही घमासान छिड़ गया है। देखिए ये रिपोर्ट।
हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए bjp की लिस्ट जारी होने के बाद से पार्टी में इस्तीफों की झड़ी लगी हुई है। अब तक कुल 50 से ज्यादा पूर्व विधायक, पूर्व मंत्री और पूर्व सांसदों सहित अन्य नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और अब हाल ही में इस लिस्ट में दो और नाम शामिल हो गए हैं। बता दें कि भाजपा किसान मोर्चा के अध्यक्ष सुखविंदर मांडी और करनाल के पूर्व विधायक जयप्रकाश गुप्ता ने bjp छोड़ कांग्रेस का दामन थाम लिया है। इससे पहले ओबीसी मोर्चा के अध्यक्ष कर्णदेव कंबोज भी हाल ही में bjp छोड़ कांग्रेस में शामिल हो गए थे। अब जहां एक और टिकट ना मिलने से नाराज एक के बाद एक कई नेता bjp का साथ छोड़ते जा रहे हैं, तो वहीं अब इस बीच पार्टी की अंदरूनी खींचतान भी खुलकर सामने आ गई है। जहां हरियाणा चुनाव के लिए bjp सीएम सैनी के फेस पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है, तो अब इसमें पूर्व मंत्री अनिल विज की भी एंट्री हो गई है। अनिल विज ने सीएम की कुर्सी के लिए अपनी दावेदारी पेश करने की बात कही है। अनिल विज का कहना है कि वो लगातार लोगों से मिल रहे हैं और लोग उनसे सीनियर नेता होने की वजह से सीएम पद के लिए दावेदारी पेश करने की मांग कर रहे हैं।
परंतु इस बार सारे हरियाणा प्रदेश की जनता के कहने पर मुझे बहुत लोग आकर मिल रहे हैं और अंबाला छावनी की जनता के कहने पर इस बार मैं अपनी वरिष्ठता के दम पर मैं मुख्यमंत्री पद का दावा करूंगा। बनाना या ना बनाना ये हाई कमांड का काम है, लेकिन अगर मुझे बनाते हैं मैं हरियाणा की तकदीर बदल दूंगा, मैं हरियाणा की तस्वीर बदल दूंगा।
पार्टी से लगातार इस्तीफों और सीएम की कुर्सी को लेकर अंदरूनी खींचतान को देखते हुए हरियाणा चुनाव में bjp की राह इस बार आसान नहीं दिखाई दे रही है।
हरियाणा में सीएम पद को लेकर bjp में टकराव की स्थिति बनती नजर आ रही है, तो महाराष्ट्र में भी सीएम पद को लेकर खींचतान मची हुई है।
विधानसभा चुनाव से पहले ही एनडीए के सहयोगी दलों में घमासान छिड़ गया है। सब अपनी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। शिंदे और अजित गुट में पोस्टर वॉर थमने का नाम नहीं ले रही है। तो इस बीच एक और पोस्टर ने विवाद खड़ा कर दिया है। महाराष्ट्र एनडीए में छिड़े पोस्टर वॉर के बीच अब एक और पोस्टर सामने आया है। इस पोस्टर में अजित पवार को भावी मुख्यमंत्री बताया गया है। ये पोस्टर अखिल भारतीय तनुलवाड़ी वे सार्वजनिक गणेश मंडल पंडाल में लगाए गए हैं। इन पोस्टरों के सामने आने के बाद एनडीए के सहयोगी दलों में तनाव और बढ़ने की आशंका जताई जा रही है। देखा जाए तो ये कोई पहला मौका नहीं है जब अजित पवार के भावी मुख्यमंत्री वाले पोस्टर लगाए गए हों। इससे पहले भी उनके समर्थकों और कार्यकर्ताओं ने इस तरह के पोस्टर लगाए हैं। पहले ही शिंदे गुट और अजित गुट में लड़की बहन योजना का क्रेडिट लेने की होड़ मची हुई है। तो सीएम पद पर तीनों ही दल अपनी अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं। कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे हैं खुद को बेहतर दावेदार बताने का। और अब ये नए पोस्टर सामने आ गए हैं। ऐसे में bjp और शिंदे गुट की अजित पवार से नाराजगी बढ़ने के भी कयास लगाए जा रहे हैं। पहले से ही अजित गुट को गठबंधन में रखने पर bjp असमंजस में है और एक के बाद एक इस तरह की घटनाएँ एनडीए के सहयोगी दलों में दूरियों को बढ़ाने का काम कर रही हैं। हाल ही में गणपति मंडप में ही अजित पवार से नाराज शिंदे गुट के कार्यकर्ताओं ने उनके पोस्टर को काले कपड़े से ढक दिया था। तो एनसीपी के कार्यकर्ताओं ने भी शिंदे गुट के पोस्टर फाड़ दिए थे। मामला पुलिस स्टेशन तक पहुँच गया था। ऐसे में ये पोस्टर एक बार फिर एनडीए की अंतरकलह को बढ़ावा दे सकता है। महाराष्ट्र एनडीए में तनाव बढ़ता जा रहा है तो बिहार में भी एनडीए में फूट के आसार नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पलटी मारने की खबरों के बीच चर्चा ये चल रही है कि एलजेपीआर प्रमुख चिराग पासवान भी bjp के साथ बड़ा खेला कर सकते हैं और उन्होंने तो इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। तो कैसे चिराग पासवान ने बढ़ाई bjp की धड़कनें, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
बिहार में एनडीए बिखरता दिखाई दे रहा है। सियासी गलियारों में एनडीए के सहयोगी दलों में मतभेद की चर्चा तेज है। नीतीश कुमार को लेकर कहा जा रहा है कि वो कभी भी पलटी मार सकते हैं, तो वहीं चिराग पासवान ने भी संकेत दे दिए हैं कि उनको भी पलटी मारने में कोई गुरेज नहीं है। एलजेपी के अध्यक्ष चिराग पासवान ने एनडीए में सीट बंटवारे से पहले ही पार्टी के विधानसभा उम्मीदवारों की दावेदारी ठोकनी शुरू भी कर दी है। चर्चा है कि 2020 की तरह चिराग पासवान जेडीयू के साथ खेला कर सकते हैं। जेडीयू के अंदर तो इस बात की सुगबुगाहट भी शुरू हो गई है कि चिराग पासवान एक बार फिर bjp के इशारे पर जेडीयू को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। चिराग पासवान विधानसभा सीटों पर अभी से उम्मीदवारों का ऐलान करने लगे हैं। इसकी शुरुआत बेगूसराय के मटिहानी से हुई और फिर चिराग शेखपुरा पहुँचे और दोनों ही सीटों पर चिराग ने उम्मीदवार उतारने का ऐलान भी कर दिया। मटिहानी सीट से 2020 में एलजेपी के उम्मीदवार राजकुमार सिंह जीत गए थे, लेकिन बाद में उन्होंने जेडीयू ज्वाइन कर ली।
राजकुमार सिंह एलजेपी के अकेले विधायक थे, इसलिए उन पर किसी तरह के दल बदल का मामला नहीं बना। वो आसानी से जेडीयू में शामिल हो गए। नीतीश कुमार साफ संकेत दे चुके हैं कि विधानसभा चुनाव में मटिहानी सीट से वो राजकुमार सिंह को ही उम्मीदवार बनाएँगे, क्योंकि इस सीट से जो विधायक हैं वो जेडीयू में हैं, इसलिए जेडीयू इस सीट पर अपना स्वाभाविक दावा मान रही है। तो चिराग का कहना है कि ये सीट उनकी पार्टी ने 2020 में जीती है, इसलिए ये सीट उनके पाले में आएगी। सूत्रों की माने तो चिराग पासवान ने शेखपुरा से इमाम गजाली की उम्मीदवारी तय कर दी है। इसी के बाद से एनडीए में मतभेद शुरू हो गए।
और बुलेटिन के आखिर में बात मोदी सरकार में बढ़ते रेल हादसों की। आए दिन देश में रेल हादसों की खबर सामने आती रहती है, जिसे लेकर मोदी सरकार सवालों के घेरे में है। और अब एक बार फिर रेल हादसे की खबर सामने आई है। ये खबर बिहार की है। तो वहीं कांग्रेस ने रेल हादसों में जान जाने वालों के आंकड़े भी पेश कर दिए हैं, जिसे लेकर मोदी सरकार पर गंभीर सवाल खड़े हो गए हैं। तो क्या है पूरा मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
देश में इन दिनों लगातार कहीं ना कहीं से रेल हादसे की खबर आती रहती है। बिहार के गया में एक अजीबोगरीब नजारा देखने को मिला। यहाँ एक रेल इंजन पटरी छोड़कर खेतों में दौड़ने लगा, जिसने लोगों को हैरान कर दिया। इस मामले पर कांग्रेस ने रेल मंत्री पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने ट्वीट किया कि रेल मंत्री जी, बिहार में छोटी घटना हो गई, एक इंजन चलते चलते खेत में उतर गया, आप रील बना लीजिए, ये रहा वीडियो। इसके साथ ही कांग्रेस ने वीडियो भी शेयर किया है। बता दें कि ये घटना गया के वजीरगंज के पास हुई। लोको पायलट इंजन को लेकर लूप लाइन से गया की तरफ जा रहे थे कि अचानक इंजन उनके नियंत्रण से बाहर हो गया और खेत में उतर गया। हालाँकि रेल इंजन के साथ कोई और बोगी नहीं थी और घटना में लोको पायलट सुरक्षित रहा। तो वहीं कांग्रेस ने पिछले एक साल में हुए रेल हादसों में जान जाने का आंकड़ा शेयर किया है। कांग्रेस ने ट्वीट किया कि रेल हादसों में 313 यात्री और 4 रेलवे कर्मचारियों की जान चली गई। ये आंकड़ा सिर्फ एक साल का है। इतनी बड़ी संख्या में जान जाने की घटनाएँ दर्ज की गई हैं। इसके बाद भी रेल मंत्री बेशर्मी से इसे छोटी घटना बताते हैं। हर दिन कोई ना कोई रेल हादसा होता है, लेकिन मोदी सरकार को फर्क नहीं पड़ता। देश में जिस तरह लगातार ट्रेन हादसों की घटनाएँ हो रही हैं, उससे ऐसा लगता है कि मानो दुर्घटनाएँ अब आम बात हो गई हैं। रेल हादसों को लेकर विपक्ष लगातार रेल प्रशासन और सरकार पर हमलावर है। ये हादसे यही बताते हैं कि सरकार की तरफ से किए गए तमाम दावे महज आश्वासन हैं।
तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए db live. नमस्कार।